वेल्कम तू इजी लेर्निक सवन हंड़ेट आज का हमारा टॉपिक है ड्यूटीज ऑफ पार्टनास . यह निके पार्टनर्शिप बिस्नस के अंदर जो पार्टनास होते हैं उनकी क्या कर ड्यूटीज होती हैं। ये राइट्स के उपर मैंने एक अलेदा वीडियो बनाई ये वह आप देख सकते हैं चैनल के अंदर अगर आप लिंग ना मिले तो उसके आप नीचे कमेंट कर सकते हैं तो अब देखते हैं ड्यूटी ऑफ पार्टनर्स की क्या क्या ड्यूटी होती हैं तो पहली चीज तो य रहे हों बिजनेस की उसको उन्होंने जो फीगर्स हैं वो चेंज की हुई हो तो पहली चीज़ तो यह दूसरी चीज़ यह के पार्टनर्स को अपनी पावर का जो इस्तमाल है लिमिट्स के मताबिक करना चाहिए और लिमिट्स कौन सी हो जो पार्टनर्शिप डीट के कमेंट होता है इसकी डिटेल के लिए एक वीडियो मेंने बनाई हुई है वह आप देख सकते हैं अगर आप देखना चाहें तो सो पार्टनर्स और रिस्पॉंसिबल तो प्रवाइड एकुरेट इंफॉमेशन प्रवाइड करें यह नहीं कि खलत इंफॉमेशन प्रवाइड करें प्रवाइड करें प्रवाइड करें अगर बिजनस को नुकसान हो जाता है जितना भी मतलब हिस्सा बनता है लौस होने की सूरत में उनका उनको इतना हिस्सा पे करना चाहिए जितना भी बनें दस पीसाद बीस फीसाद टीसंटा बैनस बहुता है वह उनको पे करना चाहिए कि इसके 名वाण यह भी हर पार्टनर की ड्यूटी होती जो बिजनस के बार में किसी और शक्स को ना बताएं वह वजुड़ इंफोमिशन है पार्टनस के दर्मियान रहे किसी भार के शक्स को वह सीट्रेड इंफोमेशन को डिस्क्रोज ना करें and it is the moral obligation and legal responsibility of our partners not to use the firm's forum to take any advantage without intimating other partners. यानि कि जो फर्म का फॉर्म है जो फर्म की जगा है उसको किसी और दुसरे फाइदे के लिए इस्तमाल ना करें जब तक दुसरे पार्टनर को बताना दें उनसे पर्मिशन ना ले ले तब तक फॉर एक्जांबल जैसे एक रूम खाली पड़ावाए आफिस के अंदर अब वहां पर एक पार्टनर जो है वो टूशन देना शुरू करते हैं टूशन पढ़ानी शुरू करते हैं तो जब तक दुसरे पार्टनर को इन्फॉर्म ना कर दें उ अगर फॉर्म का जो फॉर्म है किसी और एडवांटिज के लिए यूज ना करें तो यह थी आज की वीडियो जिसके अंदर आपको ड्यूटिस ऑफ पार्टनर बताए गए आपको काफियत तक समझ में आया होगा लेकिन अगर कोई कन्फूजन है तो आप उसके लिए नीच चैनल को सब्सक्राइब कीजिए